हाई दोस्तो टीफूर चाल्ज में आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप इंस्टाग्राम का अकाउंट को Permanently Delete कैसे कर सकते हैं तो चले दोस्तो इंस्टाग्राम अकाउंट डिलीट कैसे कहायाता है आज की वीडियो में आपको full detail में बताऊंगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है Instagram application अपना open कर लिजिए तो यह रहा मेरा Instagram application इसको हम open करेंगे जैसी दोस्तों आप Instagram application open करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का page दीखता है first page में अब आपको जो click करना है यहाँ पर जो मैं यह dot आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर जो आदमी जैसे नीचे icon बना हुआ है right side में यहाँ पर आप click करिए जैसी आप आदमी जैसे icon के उपर click करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का page खुल करके आएगा अब जो आपको click करना है वो उपर में आपको right side में तीन line आपको दिख रहे होंगे इस तीन line के उपर आपको click कर लेना है जैसी दोस्तों आप तीन line के उपर click करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का page खुलेगा अब आपको नीचे जाना है यहाँ पे help जो लिखा हुआ इसके उपर click करेंगे जैसी आप help के उपर click करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरीक का page खुलेगा अब आपको यहाँ पे second number पे आपको help center जो लिखा हुआ इसके उपर click करेंगे account delete करने के लिए जैसी आप click करेंगे तो आपसे कोई browser open करने के लिए बोलेगा तो यहाँ पे आप browser को open कर लिजिए तो मैं यहाँ पे एक browser open हो गया है मेरा खुद बखुद अब यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको help center का option खुल गया है अब आपको यहाँ पे option मिलते है using instagram और second number पे manage your account तो यह second number पे manage your account लिखावा है इसके उपर ही आपको click करना है जैसे आप manage your account को उपर click करेंगे तो आपको manage your account का system खुल दाएगा अब यहाँ पे आपको delete your account जो लिखावा है दूसरे number पे यहाँ पे आपको click करना है जैसे आप delete your account को उपर click करेंगा अब आपको नीचे जाना है यहाँ पे आपको फिर से आपको second number पे आपको how do I delete my Instagram account को उपर आपको click कर लेना है जैसे click करेंगे आपको pop-up खुलेगा आपको नीचे जाना है नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पे जो लिखा हुआ है the delete your account page तो यहाँ पे आपको click कर लीजे यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे click करेंगे तो फिर से आपके सामने एक option खुलेगा जैसे कि आप देख सकते हैं अब आपको जिस भी account को आपको delete करना है दोस्तो यहाँ पे उसका आपको email id या फिर अगर आपने mobile number से account बनाया था तो mobile number और यहाँ पे उसका password डाल लीचे और login होईए तो चली यहाँ पे मैं अपना डाल देता हूँ तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अपना number और password डाल देए और यहाँ पे note now कर दूँगा यहाँ पे नीचे और चली अब यहाँ पे हमारा account आगे बढ़ चुका है अब यहाँ पे बोले जा रहा है कि delete your account यानि कि आप account delete करना चाहते हैं तो यहाँ पे why are you delete your account आप account क्यों delete करना चाहते हैं आप से एक reason पूछा जा रहा है यहाँ पे आपको click करना है इस icon के उपर जैसे आप यहाँ पे click करेंगे तो यहाँ पे आप एक कोई सा भी reason '' הזies to delete कर ले तो यहाँ पे something यहाँ पे 1, 2 remove something यहाँ पे हम click करेंगे और यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पर आपको क्या करना है To continue, please re-enter your password यानि कि आपको फिर से अपना password डाल देना है तो चलिए यहाँ पर password डाल लेते हैं और दोस्तों password डालने के बाद आपको क्या करना है नीचे आना है और यहाँ पर आपको option मिलता है Permanently delete my account यहाँ पर आपको click कर दिजिए जैसे आप नीचे आपको एक बार पुछेगा कि are you sure you want to delete your account तो यहाँ पर OK के ओपर आपको click करना है जैसे आप OK के ओपर click करेंगे आपका account delete हो जाएगा और यहाँ पर आपको लिख करका एगा Instagram your account has been removed we are sorry to see you go तो इस तरीके से आप अपना Instagram का account delete कर सकते हैं तो वीडियो कर दिजिए like और चाहल पर नहीं हैं तो subscribe करने के बाद गंटी के बटन जरूर दबाएगा